Hello my sweet friends girls, आज आप लोग को बताने वाली हूँ मैं खुद से self haircut कैसे करेंगे। अगर आपको भी इस तरीके से प्रोफेशनल Haircut करना है तो वीडियो को एंड तक वॉच करिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के बाद से वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जिसको भी घर पे अपना Haircut सैलून की तरह करना है तो आज मैं बहुत कुछ बहुत कुछ इसमें न्यू बताने वाली हूँ आपको, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो आज इस वीडियो में कैसे Haircut करती हूँ, क्या करना है, सब कुछ आपको एंड शुरू से एंड तक पता चलेगा। तो वीडियो देख के आप अगर नॉर्मल से आपको बिल्कुल भी हेयर कटिंग नहीं आती तो भी आप कर लोगे, बहुत प्रोफेशनल लुक आ जाएगा आपके बालों का। तो चलिए हेयर हेयर कटिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने बालों को आपको इस तरीके से कॉम करना है जैसे कि मैं कर रही हूँ। एंड एक रबर बैंड लेना है एंड एकदम नीचे में आपको यहाँ पर रबर बैंड को लगाना है। ओके, इस तरीके से लगाने के बाद से देखिए इसको आपको अब नीचे की तरफ खींचना है। अच्छे से मैंने यहाँ पे रबर बैंड को लगा लिया है। ओके, और अभी आपको क्या करना है, रबर बैंड को इस तरीके से पकड़ना है एंड नीचे की तरफ लेते जाना है। जितना कि आपका हेयर ऊपर नीचे है, अनमैनेज है, वहाँ तक आपको लेके जाना है रबर बैंड को और वहाँ से आपको हेयर को कट करना है। ओके, तो इस यहाँ तक मैं ले आई हूँ, मुझे इतनी ही लेंथ रखनी है अपने बालों की, बाकी के सारे हेयर को मैं कट कर दूँगी। तो इस तरीके से आपको रबर बैंड को पकड़ के फ्रंट की तरफ ले आना है एंड रबर बैंड को टाइटली पकड़े रहना है, लूज नहीं करना है। ओके, अब आपको रबर बैंड के ऊपर से हेयर को कट करना है। कैसे कट करना है ध्यान से देखिएगा, वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इतना हेयर मैं कट करने वाली हूँ यहाँ पे। तो रबर बैंड को मैं एक बार और वहाँ टाइटली पकड़े हुए ही एक बार और लगा दे रही हूँ ताकि वहाँ पे हमारा जो रबर बैंड है वो टाइट हो जाए और Haircut करते टाइम हमारा हेयर इधर उधर ना जाए। अब आपको इस तरीके से रबर बैंड को पकड़ लेना है, बिल्कुल टाइटली, लूज नहीं पड़ना चाहिए। और यहाँ से आपको कटिंग स्टार्ट करनी है रबर बैंड के जस्ट ऊपर से। तो यहाँ पे मैं फिंगर लगा ले रही हूँ और इसके इस तरीके से पकड़ेंगे और यहाँ से कट करना स्टार्ट करेंगे। ओके, I hope कि आपको दिख रहा होगा इस यहाँ से मैं कट कर दे रही हूँ। तो ये देखिए अभी आपको क्लियर दिखेगा। अब यहाँ से इस तरीके से रबर बैंड के ऊपर से फिंगर से पकड़ के और इसको कट कर दिया मैंने। ओ my God, इतना सारा हेयर मैंने कट कर दिया। तीन से चार इंच तक लेंथ मेरी यहाँ पे निकली है, उसको मैं साइड में रख देती हूँ। अब जो हेयर हमारे बचे हुए हैं उनको मिडल पार्टीशन करेंगे सारे हेयर को। बैक से आप देख सकते हो पूरा कट होने के बाद से बहुत प्यारा लुक आने वाला है। इस तरीके से आपको नहीं छोड़ना है। अभी आपको क्या करना है, मिडल पार्टीशन करनी है बालों की। इस तरीके से सेंटर पार्टीशन कर लेंगे बालों की। आराम आराम से करिएगा, बिल्कुल जल्दीबाजी मत कीजिएगा कि फिर अगर एक्स्ट्रा हेयर ऊपर नीचे कट जाएंगे तो आपका hairstyle ख़राब हो जाएगा। तो इस तरीके से हमको मिडिल पार्टीशन करनी है और बालों को अच्छे से गीला करना है। ओके, तो यहाँ पे मैंने वीडियो को बिल्कुल भी फास्ट नहीं किया है, कुछ एडिटिंग नहीं की है, ताकि आपको अच्छे से क्लियर ही दिखे, जो भी है नेचुरल है, जो कर, कर रही हूँ मैं एकदम प्रॉपर आपको कैमरे में दिख रहा है, वीडियो में दिख रहा है सॉरी। तो इस तरीके से अच्छे से गीला कर लेंगे बालों को, दोनों साइड के हेयर को गीला करेंगे। जब पूरे हेयर अच्छे से गीले हो जाएं तो आपको क्या करना है, कॉम करेंगे पहले बालों को अच्छे से। तो ये हमने अपने बालों को गीला कर लिया, अब अच्छे से कॉम करेंगे। जो हमने सेंटर पार्टीशन रखी है वो वैसे ही छोड़ देना है। दोनों साइड से कॉम करने के बाद से दो रबड़ बैंड चाहिए होगा हमको यहाँ पे। देखिए फ्रंट से हमारे हेयर अनमैनेज दिख रहे हैं एंड ऊपर नीचे छोटे बड़े दिख रहे हैं, तो इसको अभी मैनेज करना है हमको। तो यहाँ पे मैं रबड़ बैंड ले ले रही हूँ दो। तो इस तरीके से रबर बैंड लगाना है। यहाँ पे ये हमारा एंड पॉइंट है, इसी के अकॉर्डिंग आपको सारे हेयर को कट करना है। जो बैक से हमारा जो बैक वाला पार्ट है उसी के अकॉर्डिंग आपको फ्रंट के हेयर को भी कट करना है। तो बैक वाला पार्ट मैंने अभी आपको दिखाया। अब दोनों साइड इसी तरीके से रबड़ बैंड लगाएंगे। आप देख सकते हो मेरा भी वॉल्यूम बहुत ज़्यादा नहीं है, गीले बालों में आपको वॉल्यूम दिख रहा होगा मेरे बालों का। तो एकदम जहाँ पे हमने इस साइड में रबड़ लगाया है सेम उसी तरीके से दूसरी साइड में भी उसी के बराबर में एकदम रबड़ बैंड लगाएंगे। ओके, तो ये हमने इस तरीके से लगा लिया रबड़ बैंड। अब हम लोग पहले इस साइड के हेयर को कट करेंगे। तो जो आप, आपका बैक साइड का लेयर है वहाँ तक आपको, ये देखिए ये वाला हमारा बैक साइड का लेयर है, इसी के बराबर में एक्स्ट्रा हेयर को कट करना है। ओके, तो आपको रबड़ बैंड को खींच के नीचे की तरफ ले आना है, गर्दन को बिल्कुल भी हिलाना नहीं है, एकदम स्ट्रेट रखना है। Then नीचे तक खींच के ले आएंगे। ये वाला जो पार्ट है इसी, इसी के बराबर में आपको सारे हेयर को कट करना है, बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए, ताकि आपका हेयर Haircut है जो प्रॉपर आए, प्रोफेशनल लुक आए आपके बालों का। तो इस तरीके से रबड़ बैंड को टाइटली पकड़ लेंगे। ये हमारा एक्स्ट्रा हेयर है, इसको कट करके निकाल देंगे। तो टाइटली यहाँ पे इस तरीके से पकड़ेंगे रबड़ बैंड को और ऊपर से कट करेंगे, रबड़, रबड़ बैंड के जस्ट ऊपर से कट कर देंगे। ओके, तो ये देखिए बिल्कुल बराबर हो गया हमारे फ्रंट का हेयर। और ये देखिए इतना लेंथ हमने अभी और निकाल दिया है। अब दूसरी साइड भी सेम इसी तरीके से आपको कट करना है। देखिए बिल्कुल बराबर आ रहा है हमारा हेयर, बिल्कुल बराबर में आना चाहिए, स्ट्रेट होना चाहिए एकदम। अब दूसरी साइड भी थोड़ा सा ये हेयर अच्छे से सूखा, सॉरी गीला नहीं था, ड्राई हो गया था, तो उसको मैंने दोबारा से गीला किया। एंड रबड़ बैंड को सेम जैसे हमने इस साइड कट किया था वैसे ही खींच के ले आएंगे नीचे की तरफ। एंड पार्ट इसमें देख लेंगे कहाँ पे है हमारा, तो एंड पार्ट हमारा यहाँ पे है, वहाँ तक रबड़ बैंड को खींचेंगे। इस साइड में थोड़ा सा एक्स्ट्रा तो इस तरीके से रबड़ बैंड को खींच के लाएंगे जहाँ तक हमारा एंड पार्ट है वहाँ तक। बराबर में इस तरीके से नाप लेंगे। हमारा दोनों लेंथ जो है, दोनों साइड का शोल्डर के पास का हेयर का जो लेंथ है वो ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। तो देखिए हमारा एंड पार्ट वहाँ रबड़ से निकल गया, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग कट कर देंगे। एकदम बराबर में हमारा कट हो चुका है यहाँ पे। अभी हम लोग इसको अच्छे से चेक करेंगे कि कहीं से छोटा बड़ा तो नहीं है। तो ये हमारा बिल्कुल बराबर में है, दोनों साइड का जो कट हुआ हेयर है पर बिल्कुल बराबर है। एक बार हम माप लेते हैं इस तरीके से पकड़ पकड़ के, तो हमारा सेंटर में एकदम बराबर में आ रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, सारे हेयर को बैक साइड में करेंगे। चेक कर ले रहे हैं एक बार और, तो हमारा बिल्कुल सही है। अब हम बैक में, बैक साइड में लेके जाएंगे। अभी पूरा सही नहीं हुआ है, आप एंड तक वीडियो देखिएगा, कहीं ऊपर नीचे होगा तो उसका तरीका बताऊंगी कि किस तरीके से आप खुद के हाथों से प्रोफेशनल Haircut कर सकते हो अपने बालों का। अब बैक साइड के हेयर देखिए पूरे अच्छे से हमारे बराबर में आ चुके हैं, बट इसमें भी कुछ ऊपर नीचे कमियां रह जाती हैं, उसको कैसे सेट करना है वो भी बताऊंगी, तो एंड तक देखिएगा वीडियो को। अब हम लोग फ्रंट से ईयर टू ईयर पार्टीशन करेंगे। एकदम स्ट्रेट पार्टीशन करनी है, बिल्कुल भी ऊपर नीचे आगे पीछे तिरछी लाइनें नहीं जानी चाहिए, एकदम स्ट्रेट लाइन बनानी है आपको अपने बालों में इस तरीके से। ओके, तो ये देखिए अच्छे से स्ट्रेट, जब तक स्ट्रेट लाइन नहीं निकल जाती है तब तक आपको इस तरीके से करना है। अभी हमारा स्ट्रेट लाइन निकल चुका है। ओके, अच्छे से इसको कॉम करेंगे। बैक साइड के हेयर को एक बार हम रबड़ लगा देंगे ताकि हम डिस्टर्बमेंट ना हो हमको Haircut करने में। दूसरी साइड भी सेम इसी के बराबर में कॉम को रखेंगे और ईयर तक पार्टीशन करेंगे। ओके, अब बैक साइड के हेयर को अच्छे से एक रबड़ बैंड लगा देंगे जिससे कि हमको फ्रंट का Haircut करने में डिस्टर्बमेंट ना हो। तो ये देखिए प्रॉपर लाइन पहले चेक कर लो कि प्रॉपर लाइन है कि नहीं, तो अच्छे से हमारी लाइन बन चुकी है हेयर की। अब हम लोग बैक साइड के हेयर को एक रबड़ बैंड से टाई कर देंगे ताकि हमको कट करने में डिस्टर्बमेंट ना हो। तो यहाँ पे मैं रबड़ बैंड लगा दे रही हूँ। अब हम लोग फ्रंट का Haircut करेंगे। अच्छे से कॉम करना है यहाँ पे। ये देखिए जो लाइन के इधर उधर हेयर जा रहे हैं उनको दोबारा से प्रॉपर स्ट्रेट लाइन बनाएंगे एक हम। ओके, बिल्कुल जल्दीबाजी मत कीजिएगा, जैसे मैं आराम से कर रही हूँ वैसे ही करना है। तो प्रॉपर लाइन मैंने यहाँ पे बना ली है। अब हम लोग को अपना जो फ्रंट का लेयर रखना है वो लिप्स तक रखना है। तो अगर आपको लिप्स तक चाहिए तो आप ठोड़ी के पास से कट करोगे, चिन लेंथ से कट करोगे, जिससे कि कट होने के बाद से जब हेयर ड्राई होते हैं तो वन इंच आपका ऊपर की तरफ चला जाता है। नेचुरल हेयर है तो कोई ट्रीटमेंट नहीं हुआ है तो, तो इस तरीके से कट कर देना है। इतना ज़्यादा लेयर लेंथ मेरा फ्रंट से निकला है। दूसरी साइड भी सेम इसी तरीके से कट करना है आपको। बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है तो एक भी मिनट का वीडियो स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा ताकि अच्छे से समझ में आए। इस साइड का एक लेयर ले लिया है मैंने, जिससे कि हमको Haircut करने में गाइडलाइन मिल जाए एंड दोनों साइड का हेयर एकदम प्रॉपर बराबर हो। अब जैसे ही हमारा इस साइड का जो लेयर था वो निकला, वहाँ से आपको दूसरी साइड के हेयर को भी कट कर देना है। ओके, तो ये देखिए कट कर दिया हमने और ये हमारी कटिंग ऑलमोस्ट डन है। लेकिन अभी क्या करना है, सबसे इम्पोर्टेंट बात इधर आपको भूलना नहीं है। तो पहले मैं बैक साइड के हेयर को ओपन कर लूँगी और इसको अच्छे से चेक करेंगे, कहीं से छोटा बड़ा तो नहीं है। तो यहाँ से हम लोग चेक कर रहे हैं, अच्छे से कॉम करेंगे और चेक करेंगे। ओके, अगर फिर भी आपको लगता हो कि कहीं छोटा बड़ा रह गया है या फिर जैसा लुक आप चाहते हो वैसा नहीं आया है, तो आपको क्या करना है, मुझे तो लग रहा था कि बिल्कुल ठीक है मेरा हेयर। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से बराबर दिख रहा है, दोनों साइड से जो हमने कट किया है बिल्कुल परफेक्ट आया है। तो हेयर को ड्राई होने देंगे। बैक साइड से भी दिखा देती हूँ आपको। तो बिल्कुल बराबर दिख रहा था हमारा, बट जब ये ड्राई हुआ तो मुझे पता चला कि मेरे हेयर में थोड़ी बहुत दिक्कत है। फ्रंट से मापा हमने बिल्कुल बराबर है, साइड से भी बिल्कुल बराबर है, हर जगह से पूरा परफेक्ट दिख रहा था, फिर भी इसमें मिस्टेक दिखेंगी आपको बाद में। तो उसके लिए क्या करना है, जो अगर दिक्कत कोई है उसको ठीक करना है तो क्या करना है आपको उसके लिए, ये कट कर लिए हैं। उसके बाद से आपको अगर थोड़ा सा भी कोई प्रॉब्लम दिख रहा है हेयर में तो उसके लिए आपको दोनों साइड को ईयर टू ईयर पार्टीशन करके इस तरीके से बालों को ले आना है। तो ये दोनों साइड से मैंने पार्टीशन करके यहाँ पे ले आया है बालों को। Ear sorry back sorry back से भी इस तरीके से पार्टीशन कर लेना है। ओके, अभी सारे हेयर को फ्रंट साइड में लेके आएंगे और अच्छे से कॉम करके दोनों साइड का जो Haircut, देखिए अभी आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा ऊपर नीचे मेरा हेयर। अब यहाँ पे इस तरीके से पकड़ेंगे एंड एक रबड़ बैंड लगा देंगे यहाँ पे। ओके, कमी कहाँ पे है अभी आपको पता चलेगा, तो एंड तक देखते रहिए वीडियो को।
तो इस तरीके से पूरा टाइटली मैंने रबड़ बैंड को लगा लिया है। और यहाँ पे आप चेक करोगे तो देखिए आपको अच्छे से दिख रहा होगा कि मेरे हेयर बिल्कुल प्रॉपर बराबर नहीं हुए हैं जैसे कि होने चाहिए थे। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, अपने फिंगर में इस तरीके से हेयर को पकड़ूँगी और सीजर लेके अच्छे से इसको बराबर कट करेंगे, जो भी एक्स्ट्रा दिख रहे हैं। ये मत सोचिए कि आपका लेंथ कम हो रहा है, ये कट करना ज़रूरी है, नहीं तो आपके जो हेयर हैं वो प्रोफेशनल नहीं लगेंगे एंड प्रॉपर कटिंग नहीं लगेगी। प्रोफेशनल कट जैसे कि आपने सैलून में कटाया है वैसा कट चाहिए तो आपको ये कट करना ही पड़ेगा इतना। तो ये हमने कट कर लिया है। इसके बावजूद भी अगर तो अच्छे से कटिंग नहीं आ रही है तो आपको क्या करना है, अच्छे से चेक करेंगे, थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। तो इसके लिए आपको इस तरीके से रबर बैंड को खींचना है, एंड तक पूरा खींच लीजिए और अपर की तरफ इस तरीके से रबर बैंड को फोल्ड करके और इसको एक्स्ट्रा हेयर को कट कर दीजिए। तो अभी हमारी कटिंग पूरी अच्छे से परफेक्ट हो चुकी है, प्रोफेशनल टाइप की हो चुकी है। तो अभी बैक से मैं दिखाती हूँ आपको कैसा लुक आया है। तो पहले हमारे हेयर में थोड़ी बहुत दिक्कत थी और अभी देखिए कितने अच्छे से हमारा कट हो चुका है और बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से हमारा Haircut हो चुका है। खुद से self haircut आप इस तरीके से कट कर सकते हो, जिससे कि आपके हेयर जो हैं वो बिल्कुल प्रोफेशनल दिखेंगे और बैक साइड से आप लोग देख सकते हो। तो आप भी इस तरीके से कट कीजिएगा, पूरी वीडियो एंड तक देखेंगे प्रॉपरली तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और कैसे कट करना है वो भी कट कर लोगे। मैंने वीडियो को बिल्कुल फास्ट भी नहीं, थोड़ा सा भी फास्ट नहीं किया है, जिससे कि आपको कोई भी दिक्कत ना आए Haircut में। तो ये हमारा बैक साइड का लुक है और ये हमारा फ्रंट साइड का लुक है। तो अभी हमने कितना भी बालों को हिलाइए डुलाइए, जो भी करना है करिए, आपका जो कट है वो परफेक्ट दिखेगा। तो गाइस ये है वीडियो का फाइनल लुक। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। मेरा Haircut कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और कौन-कौन ट्राई करने वाला वो भी कमेंट कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपनी फ्रेंड फैमिली जिसको भी आप जानते हो वहाँ पे शेयर कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। Thanks for watching, love you all, take care, bye bye. फिर मिलते हैं नेक्स्ट।